Welcome back students, I'm Sandeepa. You're watching my channel Econs on Earth. इस वीडियो में मैं यूथ सॉल्व पेपर्स में जो क्वेश्चन दिए हुए होते हैं, जो कि कई सारे एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं, उन्हें मैं डिस्क्राइब करने वाली हूँ विथ एक्सप्लेनेशन। तो इस कड़ी का ये पांचवा वीडियो है और स्क्रीन पर आप क्वेश्चन नंबर 93 देख सकते हैं, जिसमें पूछा गया है स्थानापन्न के एक युग्म के लिए मांग प्रतिलोच होती है। स्थानापन्न वस्तुओं के लिए मांग की जो आड़ी लोच होती है वो क्या है, कैसी होगी। तो इसके लिए मैंने पहले से ग्राफ्स बनाकर रखे हैं इस प्रश्न के व्याख्या के लिए। तो नॉर्मल वस्तुओं के लिए जब आप मांग के नियम को दर्शाते हैं वक्र की सहायता से, तो इसका ढाल ऋणात्मक होता है, नेगेटिव स्लोप होता है, ये आप जानते हैं। और इन दो चरों के आ, मतलब कि ये जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, इसमें बिना किसी आ, परिवर्तन के अगर चाय की मांग जो कि डिपेंडेंट वेरिएबल है उसमें अगर परिवर्तन हो जाए तो यह परिवर्तन दूसरे फोर्सेस के वजह से होता है, जिसमें स्थानापन्न वस्तुएं या पूरक वस्तुओं में वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन, आय में परिवर्तन, टेस्ट या प्रेफरेंस में परिवर्तन, कई सारी चीज़ें हैं। तो प्रश्न हमारा यहाँ पूछ रहा है स्थानापन्न वस्तु के कीमत में यदि परिवर्तन हो तो क्या असर पड़ेगा। तो यहाँ पर स्थानापन्न वस्तु की अगर कीमत बढ़ जाती है, उसमें परिवर्तन होता है, तो चाय की मांग यहाँ पर बढ़ जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन में सिर्फ परिवर्तन पूछा है लेकिन आ, या संबंध पूछा है, मैंने यहाँ पर स्थानापन्न वस्तु की कीमत में बढ़ने का एग्जाम्पल लिया हुआ है। तो स्थानापन्न वस्तु आपकी चाय की होती है कॉफ़ी, ठीक है, तो कॉफ़ी की अगर कीमत बढ़ जाती है तो चाय की मांग भी बढ़ जाएगी और ये जो संबंध है ये धनात्मक होता है, पॉजिटिव स्लोप इसका होता है। तो आंसर आपका जो होगा सही इस क्वेश्चन का होगा धनात्मक आंसर यहाँ पर आपका होगा ए। ठीक है, इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो है, यदि सीमांत आय 20 इकाई हो और कीमत 40 इकाई हो तो मांग की कीमत लोच का मान ज्ञात कीजिए। तो मांग की कीमत लोच का जो फॉर्मूला है यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है, आप आंसर भी देख ही रहे होंगे। तो फॉर्मूला है E is equal to A R upon A R minus M R. तो ये आता कैसे है? ये आता है आपका एक जो फॉर्मूला है एम आर कर्व का, ये M R is equal to P plus P multiplied by one upon E. तो यहाँ पर P जो है this stands for A R, average revenue is equal to price. ठीक है, तो जब हम इसको E के लिए सॉल्व करते हैं, इस इक्वेशन को E के लिए सॉल्व करते हैं, तो हमारे पास ये elasticity का equation A R upon A R minus M R आता है। ठीक है, तो यहाँ पर uh, आसान है, वैल्यू आपको ऑलरेडी दी हुई है सीमांत आय की, सीमांत आय एम आर की वैल्यू है 20 और कीमत यानी कि जो ए आर है उसकी वैल्यू दी हुई है 40। ठीक है, तो इस वैल्यू में आप ए आर एम आर की वैल्यूज़ रख देंगे और उसके बाद आसानी से ये आपका आंसर दो आ जाएगा। तो यहाँ पर दिया है इकाई से अधिक, इकाई के बराबर, इकाई से कम, शून्य के बराबर। तो आंसर ए आपका सही है, इकाई से अधिक। ठीक है, ए आर के जगह पर आपने 40 रखा, देन ए आर की जगह यहाँ पे आपने 40 रखा और माइनस कर दिया, इस तरह से आपका आंसर आ गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मांग की लोच अगर ई है, उत्पाद की कीमत ए है तथा सीमांत आय एम है, तो इनके मध्य सही संबंध कौन सा है? तो यहाँ पर आइए, ये इक्वेशन पिछले बार भी, अभी मतलब इसके पहले वाले क्वेश्चन में भी हमने लिया था elasticity के इक्वेशन को प्राप्त करने के लिए। तो इसको हम कई तरह से लिख सकते हैं, M R is equal to P plus P multiplied by one upon E. इसे हम इस तरह भी लिख सकते हैं, M R is equal to P under bracket one plus one upon E, और जो ई है elasticity demand के फंक्शन में ये नेगेटिव होता है, ऋणात्मक संबंध होता है, इसलिए हम यहाँ पर माइनस ले लेते हैं। और फिर इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो इसे हम इस तरह भी लिख सकते हैं, M R is equal to P multiplied by E upon E minus one upon E, and then P multi multi या under bracket E minus one upon E. तो ये एम आर का फॉर्मूला है और पी के जगह पर आप ए आर भी लिख सकते हैं। तो M R is equal to A R under bracket E minus one upon E, यहाँ तक आपका आ गया है। और अब हम वापस से क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो पूछ रहा है कि आ, सबकी वैल्यूज़ दी आ, दी हुई है तो संबंध पूछ रहा है ना। तो हम यहाँ पर जाते हैं वापस से, तो कहाँ गया ये M R is equal to A R E minus one upon E, ठीक है, E minus one upon E. तो ये आपका आंसर डी सही है। M R is equal to A R multiplied by E minus one upon E and M R will be less than A R, क्योंकि ये जो है इस फ्रैक्शन के वजह से एम आर की जो वैल्यू है वो ए आर से कम होगी। ओके, और यहाँ पर आ, कुछ और पॉइंट्स दिए हैं। यदि ई एक के बराबर है तो एम आर शून्य हो जाएगा, अगर ई एक से अधिक है तो एम आर धनात्मक होगा और यदि ई एक से कम है तो एम आर ऋणात्मक होगा। इसके बाद क्वेश्चन है, यदि मांग की लोच का मान E is equal to three है तो औसत आय तथा सीमांत आय में संबंध निम्नलिखित में से कौन सा प्रदर्शित करेगा। ठीक है, तो ई की वैल्यू दी है यहाँ पर, जो ई की वैल्यू है तीन दी है। तो आ, पहले हम एम आर ले लेते हैं यहाँ पर, M R is equal to A R E minus, तो M R is equal to A R, E की वैल्यू है तीन, ठीक, तो यहाँ पर M R is equal to A R two upon three आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, तो M R is equal to two upon three A R, answer B यहाँ पर आपका सही है। ठीक है, ये रहा आपका आंसर, आंसर बी।
फिर अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 97। यहाँ पर दिया हुआ यदि मांग जो है हंड्रेड अपॉन पी से दर्शाया गया हो तथा पी की वैल्यू टेन हो तो मांग की लोच ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हल किया हुआ है स्पष्ट रूप से। तो पहले तो हमें x की वैल्यू निकालनी है, p दिया हुआ है, ठीक है, p के जगह पे हमने टेन रख दिया तो x हमारा टेन आ गया, ठीक। देन हमें जो हमारा मांग सॉरी लोच का फॉर्मूला होता है उसमें dx upon D P होता है fraction multiplied by P upon X। तो P हमारे पास है, x हमारे पास यहाँ पर आ गया है, ठीक है, P यहाँ पर दिया ही हुआ था। तो हमें इस वैल्यू को ज्ञात करना है, dx upon D P हमें ज्ञात करना है। तो अब हमें इसका डिफ्रेंशिएशन निकालना होगा। तो अब हमें d का p के सापेक्ष डिफ्रेंशिएशन निकालना होगा। तो हम x को डिफ्रेंशिएट करना है हमें, तो हम इसको ऑलरेडी एक साथ कर लेते हैं, हंड्रेड और p को एक साथ कर लेते हैं। तो हम इस आ, जो आ, हर है, ये जो डिनोमिनेटर है उसको ऊपर ले आते हैं और इसको हम p रेस पावर वन कर देते हैं, hundred p raise power one ये हमारा हो जाता है, ठीक है। अब इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं जब, तो फिर आ, आपको पता है कि आ, इसकी जो घात है माइनस वन से इसमें मल्टीप्लाई होगा, ठीक। तो हंड्रेड का हंड्रेड हो गया, माइनस हंड्रेड हो गया, जैसे कि हंड्रेड इंटू माइनस वन, तो ये माइनस हंड्रेड हो गया और उसकी जो घात उसमें आ, एक घटा दिया जाएगा, ठीक है, माइनस वन कर दिया गया, तो ये p minus raise power minus two हो गया, ठीक है। इसके लिए आपको यदि अवकलन का कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है तो आपको देखना पड़ेगा डिटेल में, यहाँ पर मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊँगी। तो ये आपका d x upon d P की वैल्यू ये आई और इसको हमने फिर से फ्रैक्शन के रूप में लिख दिया minus hundred upon P square, ठीक। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हमें मिल गई है। तो जब ई डी का हम यहाँ पर सारी वैल्यूज़ रखेंगे तो यहाँ पर minus hundred upon P square multiplied by जो p और x की जो वैल्यूज़ हमें मिली थी टेन, पी टेन और x टेन, वो हमें मिली थी, हम उसको रख देंगे और p की वैल्यू की जगह भी हमने टेन रख दिया है। तो आ, सब कुछ सॉल्व करने के बाद ये हमारे पास आया और जिसको आ, जिसको अगर हम सॉल्व करेंगे फर्दर तो ये हमारा जो ED है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है, वो यूनिट के बराबर आएगा, एक के बराबर आएगा। तो यहाँ पर आंसर बी जो है वो आपका सही है।
इसके बाद इसी तरह का एक और क्वेश्चन है, यदि पूर्ति वक्र S is equal to two P square minus ten से व्यक्त हो तो, आ, तो P अगर 10 इकाई हो तो आपूर्ति की लोच क्या होगी? price elasticity, सॉरी सप्लाई की, सप्लाई वक्र की इलास्टिसिटी क्या होगी? यहाँ पर पहले ही इसको डिफ्रेंशिएट कर लिया गया है। टू मल्टीप्लाइड बाई टू फोर आ गया। देन पी की जो घात uh, दो थी उसमें से एक घटा दिए तो एक आया, ठीक है, यानी कि वन पी बचा यहाँ पर। तो फोर पी माइनस ज़ीरो, क्योंकि जो कांस्टेंट टर्म है वो हमारा हट जाता है जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। देन अब जो सप्लाई की जो हमें सप्लाई का जो फॉर्मूला है उसमें हम प्राइस की वैल्यू रख देते हैं और हम सप्लाई की जो वैल्यू वो है यूनिट्स है उसको हम निकालते हैं कमोडिटी की। तो टेन हमने रख दिया है पी की जगह पर, इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये सप्लाई 190 यूनिट आ गया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब हम उसमें D S upon D P point sorry multiplied by P upon S हमें करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो D S upon D P है उसकी वैल्यू आएगी फोर पी, ठीक है। फोर पी ये है आपका D S upon D P, ठीक है। आपने अवकलन किया इसका सप्लाई कर्व का, तो यहाँ पर आपको ये मिल गया, ठीक है, फोर पी आपको मिला। तो फोर पी आपने यहाँ पर रख दिया आ, और प्राइस की जगह पर टेन और एक्स की जगह पर वन नाइन्टी आपने रखा। तो यहाँ पर देन आपको फिर से यहाँ पर इसे सॉल्व करना है। P की जगह पर आपने टेन रख दिया यहाँ पर और ये फोर्टी हो गया। देन आपने सॉल्व किया इसे, उसके बाद आपका जो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई कर्व है वो माइनस टू पॉइंट टू आया, जो कि इकाई से कम है, इकाई से कम, ठीक है। यहाँ पर माइनस में आपका आपका आंसर आया है। सो, मुझे उम्मीद है आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा, यूज़फुल लगा होगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, शेयर करिए। Thank you so much, all the best.